नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे muttiah muralitharan की बायोपिक पर हुई controversy के बारे में। muralitharan जो कि एक फेमस क्रिकेटर हैं, उनकी फिल्म पर पॉलिटिशियंस को क्यों आपत्ति है, तमिलनाडु में लोगों को क्यों आपत्ति है और इनका श्रीलंका की पॉलिटिक्स में क्या रोल रहा है, इन सभी बातों को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर महिपाल राठौड़ हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स आपको यहाँ प्राप्त हो जाएंगे और इसी नाम से आपको टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहां पर आप मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। StudyIQ big Diwali sale लेकर आया है जिसमें हमारे सभी स्मार्ट कोर्सेज पर अप टू 60% ऑफ आपको मिलेगा, 50 प्लस एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट अगर आप कोड यूज करते हैं दिवाली 10। तो अगर आप आईएएस exam की तैयारी कर रहे हैं तो इससे बेहतर मौका नहीं हो सकता StudyIQ course को परचेस करने का। कुछ हफ्ते पहले muttiah muralitharan पर एक फिल्म अनाउंस हुई थी तमिलनाडु में, चेन्नई में, और उस फिल्म के अनाउंस होने के बाद तुरंत उस पर controversy शुरू हो गई। फिल्म मेकर्स को क्लैरिफाई करना पड़ा कि हम कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं दे रहे हैं और अल्टीमेटली जो इसमें फिल्म स्टार थे, जो उनका लीड रोल निभाने वाले थे, उन्होंने इस फिल्म से बैकआउट कर दिया। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं कि muttiah muralitharan है कौन। जो लोग क्रिकेट देखते हैं वो शायद हंस रहे होंगे ये देखकर कि मैं मुझे इनका इंट्रोडक्शन देना पड़ रहा है, लेकिन देखो दुनिया में हर कोई क्रिकेट नहीं देखता है। तो जो लोग क्रिकेट नहीं देखते हैं उन्हें मैं बता देता हूं कि Muttiah Muralitharan is the most successful bowler in the history of cricket. अगर आप क्रिकेट की हिस्ट्री में नंबर ऑफ विकेट्स देखते हैं तो muralitharan से ज्यादा विकेट किसी ने नहीं लिए हैं, चाहे वो टेस्ट मैचेस हों या फिर वनडे इंटरनेशनल। इन्होंने श्रीलंका की क्रिकेट टीम के लिए 1992 से 2011 तक क्रिकेट खेली और 800 टेस्ट विकेट लिए हैं, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है। और अब ये रिटायर हो चुके हैं और पिछले 9 सालों से कोच के रूप में काम कर रहे हैं। अभी ये किसी एक आईपीएल टीम में कोच के रूप में काम करते हैं। मैं आईपीएल नहीं देखता इसलिए मुझे नहीं पता, तो जो आईपीएल के फैंस हैं वो कृपया करके मुझे कमेंट्स में बताएं कि muralitharan इस वक्त कौन सी टीम के कोच हैं। muralitharan की बॉलिंग करियर का अगर आपको पैमाना देखना है तो आप इस टेबल को देखिए। ये दुनिया में टेस्ट मैचेस में जो सबसे डिफिकल्ट फॉर्मेट होता है क्रिकेट का, सबसे कठिन फॉर्मेट होता है, 5 दिन का एक मैच है, उसमें नंबर ऑफ विकेट्स लेने वाले जो टॉप बॉलर्स हैं दुनिया में आज दिन तक, उनकी टैली है। यहां पर आप देख सकते हैं muralitharan नंबर 1 पर हैं 800 विकेट के साथ, सेकंड नंबर पर हैं Shane Warne with 708 wickets, almost 100 wicket का डिफरेंस है। थर्ड नंबर पर अनिल कुंबले भारत के, ये 619 विकेट। तो आप डिफरेंस देखिए यहाँ पे 800 से 700, 600, 600। अभी जेम्स एंडरसन इकलौते हैं जो इस वक्त 600 विकेट लेकर खेल रहे हैं क्रिकेट, लेकिन ये भी 38 साल के हो चुके हैं, तो मुझे नहीं लगता कि ये कभी भी muralitharan का रिकॉर्ड तोड़ पाएंगे। एटलीस्ट आने वाले 10 सालों में I don't think कि muralitharan का रिकॉर्ड टूट पाएगा। तो ये बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है muralitharan का। Is considered one of the greatest spinners of all time. अब वो क्रिकेट एंथुसियास्ट में हमेशा बहस रहती है कि वॉर्न ग्रेटेस्ट है या muralitharan ग्रेटेस्ट है, लेकिन अगर आप नंबर ऑफ विकेट्स देखेंगे तो वनडे में भी 534 विकेट muralitharan के हैं, highest ever, and test matches में भी है। लेकिन इनका मुझे जो सबसे बेस्ट आंकड़ा लगता है वो आप यहां पर देखिए, एक मैच में 5 या 10 विकेट ले इन्होंने कितनी बार लिए हैं, 67 टाइम्स 5 विकेट्स एंड 22 times 10 wickets in a match. आसपास भी नहीं है कोई इन स्टैटिस्टिक्स के। एनीवेज, तो ये उनके क्रिकेट के बारे में था। तो he is considered to be one of the greatest cricketers not just of Sri Lanka बल्कि दुनिया के सबसे महानतम क्रिकेट खिलाड़ियों में है। अब इनके बैकग्राउंड के बारे में आप थोड़ा सा जान लो। इनकी जो फैमिली है वो ओरिजिनली भारत से श्रीलंका गई थी नाइनटीन ट्वेंटीज में। वहां पर टी प्लांटेशंस पर काम करने के लिए इनके ग्रैंडफादर भारत के तमिलनाडु से श्रीलंका पहुंचे थे और बाद में इनकी फैमिली वहीं पर बस गई। तो ये एक इंडियन ओरिजिन तमिल है। इनका जन्म और इनका पूरा जो क्रिकेटिंग करियर की शुरुआत है वो सब कैंडी नाम के शहर में हुआ श्रीलंका में। और इनकी फैमिली आज भी भारत में रहती है, इनके कई फैमिली मेंबर्स भारत में रहते हैं और इनकी वाइफ भी चेन्नई से हैं। तो मैं आपको बस ये इस, इसलिए बता रहा हूं कि इनका भारत से काफी जुड़ाव है, तमिलनाडु वाले रीजन से काफी जुड़ाव रहा है। अब इनकी जो क्रिकेटिंग स्टोरी है उस पर एक बायोपिक अनाउंस हुई। आप जानते ही हैं आजकल स्पोर्ट्स बायोपिक्स का ट्रेंड चल रहा है पिछले कुछ सालों से। तो 800 नाम की मूवी अनाउंस हुई। नाम इसलिए रखा गया क्योंकि ऑब्वियसली इन्होंने 800 विकेट्स लिए हैं। और इस फिल्म में जो तमिलनाडु के अपकमिंग सुपरस्टार हैं विजय सेतुपति, वो इनका रोल निभाने वाले थे। तो ये फिल्म 8 अक्टूबर को अनाउंस हुई थी और अनाउंस होते ही इसमें controversy हो गई। विजय सेतुपति को तमिलनाडु फिल्म फ्रेटर्निटी के लोग या फिर तमिल पॉलिटिकल पार्टीज के लोग ये कहने लगे कि आप इस फिल्म में मुरलीधरन का रोल मत निभाओ। वो बहुत ही नाराज हो गए। लोगों ने सीधा उनको बोल दिया कि you should not be a part of this film, क्योंकि मुरलीधरन ने माइनॉरिटी तमिल कम्युनिटी के साथ धोखा किया है। मैं बताता हूं आगे किस तरह से उन्होंने क्यों ये आरोप लगाया कि उन्होंने धोखा किया है। He has been a traitor to the cause of Sri Lankan Tamil. तो देखिए, फिल्म बन रही है भारत में, तमिलनाडु में, लेकिन सेम तमिल एथनिसिटी के लोग श्रीलंका में भी रहते हैं और इसीलिए यहां के जो तमिल नेशनलिस्ट हैं वो कह रहे थे कि विजय सेतुपति को ये रोल नहीं निभाना चाहिए, muttiah muralitharan एक ऐसा किरदार नहीं है जिसे ग्लोरीफाई किया जाए। हालांकि ये फिल्म मेकर्स का कहना था कि हम फिल्म केवल उनके स्पोर्ट्स करियर पर बना रहे हैं, उनके पॉलिटिकल एफिलिएशंस पर नहीं बनेगी फिल्म। लेकिन फिर भी जो तमिल नेशनलिस्ट पार्टीज हैं, इनफैक्ट ज्यादातर पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स ने ओपनली ये बात कही कि ये फिल्म नहीं बननी चाहिए। इनफैक्ट कुछ ऐसे एग्जाम्पल दिए गए कि क्या अगर उत्तर भारत का कोई खिलाड़ी वसीम अकरम की बायोपिक बना सकता है क्या, क्या उसमें अगर पाकिस्तान की जर्सी पहनकर कोई बॉलीवुड एक्टर उसमें रोल निभाएगा तो will the North Indians be happy, इस तरह के एग्जाम्पल भी दिए गए। तो ये पूरा जो फ्यूरोर है, ये गुस्सा है, ये क्यों था? क्योंकि श्रीलंकन सिविल वॉर के दौरान मुरलीधरन के रोल पर कई बार सवाल उठाए गए हैं। अब श्रीलंकन सिविल वॉर क्या था, अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैंने इस पर वीडियो बनाया हुआ है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। आप चाहे तो इन वीडियोस को देख सकते हैं StudyIQ चैनल पर। आपको बस इतना सा सर्च करना है श्रीलंकन सिविल वॉर। ब्रीफली मैं आपको बता देता हूं। देखो, श्रीलंका में मेजर दो एथनिसिटीज हैं, एक है हिंदू तमिल जो मेनली नॉर्थ और ईस्ट एरियाज में कॉन्सेंट्रेटेड है, जो यहाँ पे आपको ब्राउन या डार्क रेड कलर में नजर आ रहा होगा, और कुछ यहाँ पर सेंट्रल अपलैंड रीजन है जहां पर तमिल रहते हैं। अब ये वाले जो तमिल लोग हैं इनकी डोमिनेंस नहीं है क्योंकि 15% के आसपास इनका पॉपुलेशन में परसेंटेज है। ज्यादातर मेजोरिटी पॉपुलेशन है सिंहला। तो जो ब्लू कलर में एरिया आपको नजर आ रहा है ये सिंहला पॉपुलेशन है जो बुद्धिस्ट है। तो इनके बीच में लगभग 26 साल तक एक गृह युद्ध चला था जिसको हम श्रीलंकन सिविल वॉर कहते हैं। और यहां पर भी दो तरह की Tamils हैं। पहली तमिल पॉपुलेशन है जो कई सदियों से इस एरिया में रह रही है, ये अपने आप को कहते हैं कि हम ओरिजिनल Tamils हैं, तो ये नॉर्थ और ईस्ट वाले Tamils हैं। लेकिन जो यहां पर ये तमिल पॉपुलेटेड एरिया है, ये कौन सा एरिया है? टी प्लांटेशंस का, ये पहाड़ी एरिया है। तो यहां पर अंग्रेज हुकूमत के समय कई श्रीलंका कई श्रीलंका में लोग आए थे जो भारत के तमिलनाडु रीजन से थे, ये यहाँ पर टी प्लांटेशंस में काम करने आए थे। तो muttiah muralitharan के जो ग्रैंडफादर हैं वो भी एक ऐसे ही तमिल थे जो यहाँ पर आकर बस गए, रहने लगे। तो अब इन Tamils में कई बार एक इशू हो जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो यहाँ के Tamils हैं वो तमिल कॉज को इतना सपोर्ट नहीं करते, जो ईलम वॉर में पूरा इशू था। तो Tamils याद रखिएगा नॉर्थ एंड ईस्ट में मोस्टली है, they are Hindus, Tamil language and इनकी जो एथनिसिटी है, भाषा है, ये भारत के तमिलनाडु से जुड़ी हुई है और बाकी दक्षिण में जो मेजर पॉपुलेशन है that is Sinhala. अब मुरलीधरन जो है ये एक तमिल है जिनकी फैमिली मैंने आपको बताया इस एरिया से है ओरिजिनली, और यहां पर इनके फादर की एक फैक्ट्री थी और ड्यूरिंग द ईलम वॉर्स इनके फादर की फैक्ट्री पर भी हमला हुआ था। इन्होंने भी काफी बचपन में वायलेंस देखा है, लेकिन फिर भी जब ये एक क्रिकेटर बने, काफी बड़े क्रिकेटर बन गए, तो इन्होंने कभी भी तमिल कॉज के लिए बहुत आगे बढ़ चढ़कर अपनी आवाज नहीं उठाई। ऐसा तमिल नेशनलिस्ट हमेशा से इन पर आरोप लगाते आए हैं। स्पेशली 2009 में जब muttiah muralitharan अपने करियर के पीक पर थे, he was a big name, मतलब उनके कहने से बहुत चीजों में फर्क पड़ सकता था, तब भी उन्होंने सिविल वॉर के लास्ट स्टेजेस में कोई आवाज नहीं उठाई Tamils के लिए। और ये वो स्टेज था जब ईलम वॉर खत्म हुआ था और श्रीलंकन सरकार पर आरोप लगा था कि इन्होंने एक जेनोसाइड किया है। गोतबया राजपक्षे जो उस वक्त डिफेंस मिनिस्टर थे और महिंदा राजपक्षे जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन पर आरोप लगे थे कि उन्होंने Tamils के साथ एक जेनोसाइड किया है और जो सिविल वॉर के लास्ट स्टेजेस थे उसमें बहुत खून खराबा हुआ था और कई लाख Tamils मारे गए थे और एलटीटी का खात्मा हो गया। Civil war was over definitely, लेकिन उस समय भी मुरलीधरन ने कभी अपनी आवाज नहीं उठाई श्रीलंकन सरकार के खिलाफ। इनफैक्ट muttiah muralitharan पिछले 10 सालों में ये देखा गया है कि राजपक्षा परिवार के काफी क्लोज हैं। इनफैक्ट जो 2019 के इलेक्शंस हुए थे श्रीलंका में, उसमें तो इन्होंने ओपनली कैंपेन किया था राजपक्षे के लिए, गोतबया राजपक्षे स्पेशली। तो लोगों का जो मेन गुस्सा है इनके खिलाफ वो इसी बात से है कि बजाय अपने तमिल लोगों की आवाज उठाने के, ये राजपक्षे फैमिली के साथ, रूलिंग पावर के साथ एसोसिएट रहे हैं, स्पेशली आफ्टर his retirement, और ज्यादा ये बात बढ़ गई है। और ये गोतबया राजपक्षे जिन पर सबसे ज्यादा आरोप लगे थे being the defence minister at that time, 2009 में जब ये डिफेंस मिनिस्टर थे तो इन पे सबसे ज्यादा आरोप थे जेनोसाइड के, उनका साथ देते हुए मुरलीधरन कई बार देखे गए हैं पॉलिटिकल एस्पेक्ट में। इनफैक्ट ये इतना ज्यादा क्लोज है राजपक्षे फैमिली के कि पिछले साल बात चली थी कि इन्हें शायद एक गवर्न एक प्रोविंस का गवर्नर तक बनाया जा सकता है।
तो पिछले साल ये गवर्नर बनने ही वाले थे, लेकिन उस वक्त भी काफी तमिलनाडु में हंगामा हुआ था, I am sorry not Tamil Nadu, Sri Lanka में हंगामा हुआ था और फिर ये गवर्नर अल्टीमेटली बने नहीं थे, बट ऑलमोस्ट ऐसा लग रहा था कि ये गवर्नर बन जाएंगे। और इन्होंने ऐसे भी बयान दिए हैं कि Rajapaksa is a very efficient administrator, तो जिस पर तमिल कम्युनिटी आरोप लगाती है कि इन्होंने तो हमारी पूरी तमिल कम्युनिटी पर जेनोसाइड किया है, उस पर ये एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेटर का तमगा दे रहे थे, तो इसीलिए तमिल कम्युनिटी इनसे नाराज रहती है, स्पेशली द तमिल नेशनलिस्ट. पिछले साल इन्होंने एक बयान भी दिया था कि 2009 मेरे जीवन का सबसे बेहतरीन साल था क्योंकि उस साल सिविल वॉर खत्म हो गया। इससे भी लोग और नाराज हुए कि एक तो लाखों लोग मारे गए और आप कह रहे हैं कि आपके जीवन का सबसे अच्छा साल था। अब इतनी कंट्रोवर्सी जब फिल्म, ये सब कंट्रोवर्सी फिल्म के बाद भी फिर से सामने आई तो मुरलीधरन ने एक स्टेटमेंट जारी किया जिसमें इन्होंने क्लैरिफाई किया कि मैंने पिछले साल जब ये बात कही थी कि 2009 मेरे जीवन का बेस्ट साल था, मैं इसलिए कह रहा था क्योंकि युद्ध खत्म हो गया, मैंने अपने बचपन में वायलेंस देखा है, बहुत सारी हिंसा देखी है, तो मैं कभी भी जेनोसाइड के फेवर में नहीं हूं, ना कभी था, और मुझे बहुत अच्छा लगा कि ये वॉर खत्म हो गया है और मैं चाहता हूं कि अब हम सब मिलजुल कर रहे हैं। इस तरह का एक लंबा चौड़ा स्टेटमेंट इन्होंने दिया कि अब तमिल सेकंड क्लास सिटीजन नहीं है। तो इन्होंने बेसिकली कहा कि मैं जेनोसाइड को सपोर्ट नहीं करता हूं। और इन्होंने विजय सेतुपति जो कि फिल्म एक्टर हैं, जो इस बायोपिक में उनका रोल प्ले करने वाले थे, उनसे रिक्वेस्ट करी कि आप इस प्रोजेक्ट से हट जाओ क्योंकि आपके ऊपर लोग इतने, आप पर इतना प्रेशर है, तो I am okay अगर आप इससे हट जाते हैं। अल्टीमेटली विजय सेतुपति ने भी अनाउंस कर दिया कि 800 में मैं मुरलीधरन का रोल नहीं निभाने वाला हूं। लेकिन इस पूरी कंट्रोवर्सी में एक सवाल हमारे सामने जो आता है वो ये कि क्या एक समाज में क्रिएटिव लिबर्टी ज्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर नेशनलिज्म की भावना है। यहां पर आप कह सकते हैं कि फिल्म फ्रेटर्निटी के पास पूरी आजादी है कि वो जिस पर चाहे फिल्म बना सकती है, क्योंकि फिल्म जो बना रहे थे उन्होंने तो स्पष्ट कर दिया था कि हम तो उनके स्पोर्ट्स करियर पर फिल्म बना रहे हैं, हम पॉलिटिक्स में नहीं जा रहे हैं। लेकिन तमिल नेशनलिस्ट का ये कहना है कि आप उस व्यक्ति को ग्लोरीफाई कर रहे हैं जिसने तमिल कम्युनिटी का कभी साथ नहीं दिया, तो यहां पर क्या चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट है? अब ये काफी सब्जेक्टिव सवाल है, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you very much for watching this, have a great day.